Hello and welcome to Nikki's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ paneer ki sabji, जो कि बिल्कुल भी घर के सामान से बनाया हुआ है। अगर आपको चटपटा खाना अच्छा लगता है तो ये सब्ज़ी आपके लिए। इसके लिए मैंने लिया है दो प्याज कटे हुए और दो टमाटर कटे हुए। सबसे पहले पैन गर्म कर लेते हैं और दो चम्मच तेल में प्याज को भून लेते हैं। प्याज को तब तक भूनेंगे जब तक ये ब्राउन कलर का ना हो जाए। इससे टाइम की बचत भी होती है, आप पहले से ये तैयारी करके रख सकते हैं। प्याज बिल्कुल हो चुका है गोल्डन और इसे पीस कर, ठंडा होने के बाद पीसेंगे, गर्म में नहीं पीसेंगे। प्याज पीसने के बाद उसी में डाल लेते हैं टमाटर को भी और टमाटर का भी पेस्ट बना करके रख लेते हैं। उसके बाद उसी पैन में मैंने लिया है दो चम्मच घी, क्योंकि तेल है ये। तेल पहले भी डल चुका है इसलिए ज़्यादा नहीं डालेंगे। और उसमें डाल रहे हैं दो इलायची, दालचीनी, जीरा, जावित्री और इसके साथ ही डाल लेते हैं मसाला। जीरा चटक जाने के बाद मसाला डालेंगे लाल मिर्च, काश्मीरी मिर्च, हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च का पाउडर है ये। साथ ही डाल लेते हैं लहसुन और अदरक का पेस्ट। अब इन सभी मसाले को अच्छे से भूनेंगे, लेकिन यहाँ पर पानी नहीं है तो जलने का डर है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, एक चम्मच के करीब है। और मसाले को भून लिया मैंने। मसाला भुन गया, उसके बाद डाल लेते हैं टमाटर। क्योंकि टमाटर कच्चा है तो इसलिए दो से तीन मिनट इसे ढक करके पका लेते हैं। और टमाटर के पक जाने के बाद डाल लेते हैं प्याज। प्याज क्योंकि भुना हुआ है तो इसमें अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। दो मिनट के लिए फिर से ढक करके पका लेंगे। और ये देखिए तेल बिल्कुल साइड आना शुरू हो गया है, इसका मतलब ग्रेवी तैयार है। तो इस रेसिपी को बनाने में समय बहुत कम लगता है। आप देख सकते हैं कि मसाले को मैंने पहले भून लिया तो उसमें भी टाइम बच गया, प्याज पहले से भुना हुआ था उसका भी टाइम बच गया। तो ये बहुत ही जल्दी बनने वाली सब्ज़ी है। ये देखिए ऑयल ऊपर आ चुका है। अब इसके साथ ही डाल लेते हैं हरी मिर्च, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। डाल लेते हैं paneer. ना तो इसमें कोई एक्स्ट्रा मसाला है, ना तो कोई एक्स्ट्रा गरम मसाला भी नहीं है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन ये सब्ज़ी बिल्कुल घर के सामान से आप बनाइए और बिल्कुल स्पेशल बनेगा। ग्रेवी भी आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। paneer डालने के बाद में ढक देते हैं और दो मिनट के लिए इसे भी उबलने देते हैं। ये देखिए बिल्कुल पक चुका है। बहुत हल्के हाथ से इसे चलाएंगे क्योंकि paneer बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है पकने के बाद में। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे रोटी, नान या जीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मसाला नहीं है, इसलिए ये paneer tasty के साथ साथ healthy भी है। तो आप एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करिए, बताइए कैसा बना। Thanks for watching.